Welcome to FH2 classes. Friend, आज की इस वीडियो में हम लोग फिर से TAIT की CLASSES स्टार्ट करने वाले हैं। जैसे कि TAIT की नोटिफिकेशन आ चुकी है और आप सभी लोग TAIT की तैयारी में लग गए हैं। तो जी हाँ, कुछ दिनों के लिए हम लोगों ने जो ब्रेक लिए थे, आज से हम वापस से उसको कंटिन्यू करेंगे। SET 10 ऑलरेडी हमारे चैनल पर कंप्लीट हो चुके हैं। जिन लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी है वो प्लीज़ जाकर ज़रूर देखें। SET 10 तक के जितने भी सेक्शन थे, CDP, reasoning, maths, social science, science, GK, English और मराठी, ये सारे सेक्शन अलग-अलग सेक्शन वाइज मैंने हमारे चैनल पर कंप्लीट करवा दी हूँ। जिन लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी है वो जाकर देख सकते हैं। इंशाल्लाह इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि अभी हमारे पास वक्त बहुत ही कम है और इतने कम वक्त में क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, इसके लिए इसके बारे में भी हम इंशाल्लाह गाइड ज़रूर करेंगे कि आपको 15 से 20 दिन के अंदर क्या स्ट्रैटेजी बनानी है, कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है इस वक्त पढ़ने के लिए, क्योंकि अभी टाइम इतना नहीं है कि हम सारी चीज़ें पढ़ें और अगर हम टाइम पर सारा पढ़ते हैं तो भूल भी जाते हैं। तो इसलिए अब वक्त उन्हीं चीज़ों को पढ़ने का है जो हमारे मार्क्स स्कोर करा सकते हैं और जहाँ से हम मार्क्स डेफिनेटली ला सकते हैं। जैसे साइंस और सोशल साइंस का सेक्शन अगर हम लेते हैं तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि हम ये क्वेश्चंस को भूल भूल जाएँ। ओके, कभी-कभी हम कंफ्यूज भी हो जाते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो दो नहीं, तीन सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसमें आप अच्छे से स्कोर कर सकते हैं। सबसे पहला है REASONING। REASONING का सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें आपकी अगर प्रैक्टिस है, और अब तक तो आप लोगों की अच्छी सी प्रैक्टिस हो भी गई होंगी, काफ़ी दिनों से, तकरीबन एक साल से स्टडी चल रही है TAIT की, तो आप में से बहुत सारे लोगों की REASONING के जितने भी चैप्टर है वो कवर हो ही गए होंगे। और जिन लोगों ने अब तक नहीं किया है तो अब उन्हें सबसे ज़्यादा जो फोकस है वो REASONING और MATHS और CDP पर करना है। ये जो तीन सब्जेक्ट है ये हमारे स्कोरिंग सब्जेक्ट है, यानी ये हमारा स्कोर बढ़ा सकते हैं। REASONING का जो वेटेज है अगर वो देखें हम तो REASONING का वेटेज है, REASONING का वेट, वेटेज जो है वो 80 मार्क्स का है। ओके, तो आप 80 में से एटलीस्ट 70 मार्क्स आराम से ला सकते हैं, क्योंकि उसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन, तकरीबन 70 टू 75 क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो बहुत ही सिंपल होते हैं। छोटी-छोटी ट्रिक्स अगर आप समझ लेते हैं तो आप ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं।
रही मैथ्स की बात, तो मैथ्स के क्वेश्चन आते हैं 25 से 30 के बीच में, 25 से 30 के बीच में मैथ्स के क्वेश्चन आते हैं, जिसमें तकरीबन 25 क्वेश्चंस जो है ये बहुत ही आसान। अगर 30 क्वेश्चन आते हैं सेट के अंदर तो 25 से 20 क्वेश्चन, ओके, 20 से 25 क्वेश्चन ऐसे होते हैं मैथ्स के जो बहुत ही सिंपल होते हैं, बहुत ही ज़्यादा सिंपल, जो कि चौथी पाँचवीं का बच्चा भी सॉल्व कर सकता है, ऐसे सवालात उसमें दिए जाते हैं। और हम जो है यहाँ पर भी हमने जो है 10 को यहाँ पर हमने माइनस कर दिया कि हम एटलीस्ट 80 में से 70 तो भी ला सकते हैं और यहाँ पर 30 में से हम 20 आराम से ला सकते हैं। ओके, तो देखिए अब अगर हम देखते हैं, ओके, रीजनिंग में 70 और मैथ्स में 20 क्वेश्चन, 20 से 25 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बहुत ही आसान होते हैं। ओके, उसके बाद बारी आती है सीडीपी की। ओके, ये हो गया हमारा रीजनिंग, ये हो गया हमारा मैथ्स। उसके बाद बारी आती है सीडीपी की। तो सीडीपी इतना आसान होता है, वो टीचिंग एप्टीट्यूड जैसा कि टीईटी या सी टेट में जितना हाई लेवल का सीडीपी पूछा जाता है उतना हाई लेवल का टेट के अंदर नहीं पूछा गया। यहाँ पर आपका टीचिंग एप्टीट्यूड से ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, यानी प्रैक्टिकल क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं। आपको एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाएंगे, जैसे कि कोई सिचुएशन है, उस सिचुएशन को एज ए टीचर आप कैसे हैंडल करेंगे। तो ऐसे क्वेश्चंस बहुत ही आसान होते हैं सॉल्व करने के लिए, ज़्यादा वहाँ पर हमको सोचने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये जो सीडीपी के जो क्वेश्चन आते हैं ये 15 तक क्वेश्चन आते हैं। ओके, ये हमने देखे 80 में से हमने वेटेज निकाले। ओके, ये हमने निकाले 80 का, ये था हमारा थर्टी तक, उसमें से हमको ट्वेंटी लेना। सीडीपी के जो आते हैं वो फिफ्टीन तक क्वेश्चन आते हैं, तो फिफ्टीन में से फिफ्टीन भी आप ला सकते हैं, बहुत ही आसान होते हैं ये। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे, अगर हम इनकी ही टोटल करते हैं तो देखिए ये कितना होता है, ninety, hundred, one hundred and five, तो यहीं से हमारा स्कोर बन जाता है। ओके, और बाकी जो अदर सब्जेक्ट रहे इंग्लिश, मराठी, ये दो सब्जेक्ट भी ऐसे हैं लैंग्वेजेस के जहाँ पर अगर आप ग्रामर की पकड़ रख लेते हैं, अगर आप ग्रामर अच्छे से कर लेते हैं तो इन दो क्वेश्चन में भी थर्टी मार्क्स के लिए दोनों सब्जेक्ट होते हैं। इन थर्टी में से आप ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मार्क्स आराम से ला सकते हैं। ओके, तो देखिए आपको अभी इस बात पर फोकस करना है कि आपका जो स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट कौन सा है। अभी आपको आपके स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट पर ही ज़्यादा फोकस करना है। जो वीक सब्जेक्ट है उसको आप ऑप्शनल रखिए, क्योंकि देखिए 200 क्वेश्चन हमारे पास है, 200 क्वेश्चन के लिए हमको टाइम मिलता है ओनली 120 मिनट। ओके, 120 मिनट में हमको 200 क्वेश्चन करने हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि सारे क्वेश्चन ही हम सोच समझ कर अटेम्प्ट कर पाएँ। ओके, तो टाइम मैनेजमेंट कितना भी अगर हम किए तो 120 मिनट में पूरे के पूरे 200 क्वेश्चन पर हम गौर फ़िक्र नहीं कर सकते। तो इसके लिए जो साइंस और सोशल साइंस है, इसको मैं ऑप्शन में इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि इसका सिलेबस काफ़ी लेंदी है। अगर आप अभी वो पढ़ने बैठेंगे तो आपके जो स्कोरिंग सब्जेक्ट है, जैसे कि मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, कि जहाँ पर आपको पता ही है कि ये क्वेश्चन, इनकी ट्रिक्स अगर आपको आ गई तो ये आपके मार्क्स एकदम फिक्स होंगे। ओके, तो ये सब्जेक्ट पर आपको ज़्यादा फोकस देना है। ओके, अभी फ़िलहाल के लिए science, social science and GK को आपको स्किप तो नहीं कहूँगी मैं, लेकिन आपको इन्हें जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं आप उनको रेफ़र कीजिए। इनके लिए कोई किताबें, कोई बुक्स वगैरह अभी फ़िलहाल लेकर बैठने का टाइम नहीं है। तो साइंस, सोशल साइंस और जीके के लिए मैं यही सजेस्ट करूँगी कि प्रीवियस ईयर जो प्रीवियस जो पेपर हुआ था 2017 में, आप उसी के साइंस, सोशल साइंस और जीके के जो क्वेश्चंस आए थे आप उन्हीं को रिवाइज़ करिए, थोड़ा आइडिया आपको उसमें से आ जाएगा। ओके, लेकिन इसके लिए अभी कोई किताब पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत मीन्स अभी अगर आप ये लेकर बैठेंगे तो आपके जो स्कोरिंग सब्जेक्ट है वो रह जाएंगे। तो इसके लिए अभी आपको फ़िलहाल रीजनिंग, मैथ्स, दोनों लैंग्वेजेस और सीडीपी इस पर फोकस करना है। साइंस और सोशल साइंस को आपको ऑप्शन में इसलिए डालना है क्योंकि इनका सिलेबस काफ़ी लेंदी है, अभी अगर लेकर बैठे तो कवर नहीं हो सकता। तो इसके लिए आप, अगर आपके पास टाइम है, अगर आप जॉब नहीं करते हैं, आपके पास टाइम है, तो आप सिर्फ फिफ्थ, सिक्स एंड सेवन की साइंस और सोशल साइंस की बुक्स पढ़ लीजिए। Okay, fifth, six and seven की, आठवीं, नौवीं, दसवीं की आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ पाँचवीं, छठी और सातवीं की साइंस, सोशल साइंस, जी, साइंस और सोशल साइंस की बुक्स पढ़ लीजिए। सोशल साइंस में भी आपको ज़्यादा हिस्ट्री नहीं पढ़ना है। सोशल साइंस में आपको शिवाजी की हिस्ट्री नहीं पढ़नी है क्योंकि शिवाजी का टीईटी में ज़्यादा पूछा जाता है, टेट में नहीं पूछा गया है ज़्यादा। आप सोशल साइंस में अगर देखें तो आपको फिफ्थ की बुक पर ज़्यादा फोकस करना है। ओके, फिफ्थ स्टैंडर्ड की जो बुक है, फिफ्थ और सिक्स स्टैंडर्ड की जो बुक है, इस पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। सेवन्थ की बुक एक बार आप पढ़ लीजिए, उसमें शिवाजी के बारे में ही ज़्यादा दिया गया है। लेकिन फिफ्थ और सिक्स्थ की जो बुक है और आठवीं की बुक, आठवीं की बुक अगर आपके पास है वक्त, क्योंकि इसमें जो भी जंग आज़ादी वगैरह के बारे में जितने भी हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे उन्होंने जो जो काम किए उसके बारे में वहाँ पर दिया गया है, उनसे भी कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। आपके पास अगर टाइम है तो आप एट की बुक रेफ़र कीजिए, वरना आप जनरल नॉलेज बेस पर भी वो क्वेश्चंस को लगा सकते हैं। लेकिन फिफ्थ और सिक्स की बुक आप पढ़ सकते हैं अगर आपके पास ज़्यादा समय है या ज़्यादा टाइम आप अगर जॉब नहीं करते हैं और ज़्यादा टाइम आप स्टडी को दे सकते हैं। तो अगर आप जॉब करते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस रीजनिंग, मैथ्स, दोनों लैंग्वेजेस और सी डी पर सी डी पेपर करना है। ओके, तो चलिए अब ज़्यादा वक्त ना लेते हुए हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। आज हम लोग मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।
तो हम लोग मैथ्स के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ओके। तो देखिए सबसे पहला हमारे पास मैथ्स का जो क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल है, एडिशन। देखिए मैथ्स में मैंने जैसे आपको बताया कि ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए एग्जाम्पल आपके सामने ही मौजूद है। सबसे पहला क्वेश्चन जो है ये एडिशन का है, ओके। तो यहाँ पर सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको इसको ऐड करना है। तो इसके एडिशन अभी मैं कर कर नहीं बता रही हूँ क्योंकि हमको सिर्फ उन्हीं क्वेश्चन पर अभी इस वीडियो में फोकस करना है जो कि थोड़े डिफिकल्ट है या जिनमें थोड़ी ट्रिक की ज़रूरत है। तो ये वाला क्वेश्चन जो है इसको आप ऐड करके देख लीजिए, इसका जो आंसर है वो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ओके, क्योंकि ये बहुत ही सिंपल है एडिशन वाला, तो इसे सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छः की कुव्वत दो ज़रब छत्तीस की कुव्वत पाँच इज़ इक्वल टू छः की कुव्वत क्वेश्चन मार्क, यानी six square into thirty six raise to power five is equal to six power question mark. यानी यहाँ पर क्या आएगा हमको ये देखना है। देखिए ये जो क्वेश्चन है ये हर सेट में इस तरह के क्वेश्चन एक पूछा ही गया है, हर सेट में इसका एक क्वेश्चन है। तो देखिए इसको कैसे करेंगे हम, यहाँ पर बेस जो है हमको कॉमन बनाना है क्योंकि यहाँ पर जो है ये छः की कुव्वत पूछी गई है, यानी हमको ये जो थर्टी सिक्स है इसका भी बेस हमको क्या करना है, सिक्स बनाना है। तो अब इसको हम कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पर हमारा ये जो है six square as it is रहेगा। अब ये जो थर्टी सिक्स है ये भी तो सिक्स का स्क्वायर ही है, तो हम इसको सिक्स स्क्वायर लिख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर थर्टी सिक्स की पावर फाइव दी गई है, यानी ये जो सिक्स स्क्वायर ये थर्टी सिक्स हो गया, हमने इसको स्क्वायर के फॉर्म में लिख दिया क्योंकि थर्टी सिक्स किसका स्क्वायर है, सिक्स का स्क्वायर है। अब थर्टी सिक्स की कुव्वत पाँच यानी उसका पावर फाइव था, तो हम यहाँ पर इसका पावर फाइव कर देंगे, ओके। अब ये कैसे करेंगे, इज इक्वल टू देखिए क्या आएगा इसका आंसर, ये हो जाएगा सिक्स स्क्वायर इंटू, अब देखिए यहाँ पर इन दोनों का मल्टीप्लाई होगा, टू और फाइव का क्या होगा यहाँ पर मल्टीप्लाई होगा, यानी ये हो जाएगा सिक्स पावर टेन, ओके। अब देखिए यहाँ पर इन दोनों के बेस सेम हो गए। जब कुव्वत नुमा के अंदर बेस या असास अगर सेम होते हैं तो और उनके बीच में अगर हाँ ज़र्ब का अमल होता है, मल्टीप्लाई अगर होता है, तो उनके पावर्स की, उनकी कुव्वतों की जमा होती है। यानी यहाँ पर बेस सिक्स कॉमन है तो हम इसको कॉमन ले लेंगे। अब छः ज़र्ब छः इनके बीच में मल्टीप्लाई है तो इनकी कुव्वतों की हम क्या करेंगे, जमा करेंगे। ये दो जमा दस यानी यहाँ पर आ जाएगा छः की कुव्वत बारह या छः का पावर ट्वेल्व, यानी इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर आना चाहिए ट्वेल्व, ओके। तो देखते हैं हम इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है। देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, the probability of getting no tails when four coins are toss. तो देखिए जितने भी कॉइन हम अगर टॉस करते हैं तो हमको उसका डबल लेना है, यानी यहाँ पर हम जो है चार कॉइन टॉस कर रहे हैं एक साथ। तो यहाँ पर जो प्रोबेबिलिटी है जो हेड या टेल आने की, वो कितनी प्रोबेबिलिटी बन जाती है? सिक्सटीन हो जाती है। कैसे सिक्सटीन होती है देखिए तो यहाँ पर हमारे पास चार कॉइन है, चार कॉइन को हमको चार गुना करना है मतलब उसका डबल कर देना है। चार गुना उसको करेंगे हम तो ये हो जाएगा चार चौक सोलह। यानी यहाँ पर उसी नंबर को उसी नंबर से हमको मल्टीप्लाई करना है, जितने भी नंबर ऑफ़ कॉइन्स यहाँ पर दिए जाएँगे, उतने इम्कानात या उतने चांसेस हो जाते हैं हेड और टेल आने के। अब कैसे अगर हम देखेंगे तो ओके, जैसे आ, तो क्या करना है आपको यहाँ पर फोर कॉइन्स दिए गए तो उसका हमको सोलह चांसेस मतलब हमारे पास यहाँ पर है क्या आने के। तो यहाँ पर हमको क्या बोला गया कि नो टेल मतलब कोई भी आ, सिक्के पर टेल ना आए, ऐसे कितने चांसेस हैं। तो यहाँ पर टेल की बात हो रही है यानी एक पहलू की बात हो रही है, तो यहाँ पर इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर एक होगा कि सोलह में से एक चांस ऐसा होगा जहाँ पर टेल नहीं आ सकता। ओके, टोटल चांसेस सोलह है, उसमें से एक चांस ऐसा होगा जहाँ पर टेल नहीं आ सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, convert sixty weeks into days. बहुत ही आसान है, आपको सिक्सटी वीक्स को डेज में कन्वर्ट करना है। तो एक वीक में कितने डेज होते हैं, सेवन डेज होते हैं, तो इसको सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन ज़ीरो ज़ीरो सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, तो इसका आंसर आ जाएगा जो फोर ट्वेंटी डेज होते हैं सिक्सटी वीक्स के अंदर। तो four twenty option number C में है, ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ज़र्ब का मल्टीप्लाई का क्वेश्चन है। वन फाइव ज़ीरो वन को आपको मल्टीप्लाई करना है ट्रिपल नाइन से। ओके, तो यहाँ पर इसका अगर हम देखेंगे तो सबसे पहले हम ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो सभी के जो इकाई के मुकाम पर वो नाइन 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 है। अब देखिए हम इसको कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, one five zero one triple nine हमको यहाँ पर दिया गया, इसको मल्टीप्लाई करना था। देखिए नाइन वन ज़ा नाइन नाइन ज़ीरो, ओके, फिर नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव के फाइव कैरी फोर, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन और फोर कितने होते हैं थर्टीन। ओके, ये तो आ गया यहाँ पर। अब देखिए इकाई के मुकाम पर यहाँ पर नाइन आ रहा है, अब दहाई के मुकाम पर भी यहाँ पर नाइन ही आएगा क्योंकि नाइन वन ज़ा नाइन ज़ीरो के नीचे अगर हम लेंगे तो नाइन ही आएगा। ओके, अब यहाँ पर हमको ये देखना है कि डबल नाइन जहाँ पर नहीं है वो ऑप्शन हम एलिमिनेट करेंगे। तो देखिए डबल नाइन यहाँ पर सिर्फ ऑप्शन नंबर सी में नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ से एलिमिनेट हो जाता है। ओके, अब हम इसको करके देख लेते हैं, वन फाइव ज़ीरो वन और ये हो गया ट्रिपल नाइन। ओके, क्या आया था हमारा यहाँ पर, देखिए पहली रो में हमने देखे थे कि यहाँ पर नाइन हमारा आया था। ओके, नाइन वन ज़ा नाइन ज़ीरो नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव के five carry four, nine one ज़ा नाइन, नाइन और फोर कितने होते हैं थर्टीन। हम इसको पूरा ही सॉल्व कर लेते हैं। ओके, यहाँ पर आ जाएगा नाइन, अगेन वही सब आने वाला है, zero five three and one. Okay, again अगर हम देखेंगे तो वही आने वाला है यहाँ पर नाइन, ओके ज़ीरो five three and one. अब इन सब का हमको एडिशन करना है। ओके, इन सब का हमको क्या करना है, एडिशन करना है one three five zero nine. Okay, then यहाँ पर मल्टीप्लाई, फिर nine zero five three one, फिर यहाँ पर मल्टीप्लाई, फिर nine zero five three and one. Okay, अब इनका एडिशन करेंगे, ये नाइन, ये नाइन, ओके, नौ और पाँच कितने होते हैं, नौ और पाँच होते हैं चौदह के चार, कैरी वन। ओके, यहाँ तक भी आपको समझ में आ जाएगा कि फोर डबल नाइन जिसके भी लास्ट में होगा वही इसका सही जवाब होगा। ओके, तो यहाँ से देखिए ऑप्शन नंबर बी भी एलिमिनेट होता है, हमारे सामने ही मौजूद है, फाइव डबल नाइन है उस केस में, और ऑप्शन नंबर सी हमने एलिमिनेट कर दिए थे। ओके, तो अब हमारे पास ऑप्शन नंबर ए या ऑप्शन नंबर डी में से ही कुछ आने वाला है। ओके, तो देखिए यहाँ पर अब आएगा पाँच और तीन आठ, आठ और ये हासिल का एक जो है ये नौ। ओके, पाँच और तीन आठ और एक ये अगेन नाइन, तो डबल नाइन फोर नाइन। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए में ही नज़र आ रहा है हमको। फिर देखिए थ्री और वन हो जाएगा फोर और ये वन, तो देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर बिल्कुल मैच कर रहा है one four double nine four double nine. Okay, यानी fourteen lakh ninety nine thousand four hundred and ninety nine जो है इसका यहाँ पर सही जवाब होगा। तो मल्टीप्लाई के लिए भी ये जो आ, हम तरतीब से लिखते जाते हैं आपको इस पर भी फोकस करना है। घाई गड़बड़ में आपको आ, जो छोटे छोटे आसान से सवालात होते हैं वो भी हम घाई में या जल्दी जल्दी में हम उसको गलत कर देते हैं। तो आपको ज़्यादा गड़बड़ नहीं करनी है, आपको ज़्यादा जल्दी नहीं करनी है, आपको अच्छे से ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है ताकि ये जो मैथ्स के क्वेश्चन जो आंसर है वो हमारे सही आए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, find the largest of the following fraction. इस फ्रैक्शन में से हमको जो है लार्जेस्ट फ्रैक्शन या सबसे बड़ी कसर को पहचानना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे हमारे पास क्वेश्चन क्या क्या है। देखिए क्वेश्चन कुछ इस तरह से हैं, पचपन बटे अट्ठानवे, बारह बटे तेईस, उनतीस बटे सत्तावन और सैंतीस बटे बहत्तर। तो हम पहले लिख लेंगे। ओके, पचपन बटे कितना है यहाँ पर हम इसको लिख लेंगे, जस्ट अ मिनट। ओके, पचपन बटे अट्ठानवे। ओके, उसके बाद कितना था हमारा, उसके बाद है बारह बटे तेईस, उसके बाद है उनतीस बटे सत्तावन और अगला है हमारा थर्टी सेवन बटे सेवेंटी टू। तो देखिए इसके जो शॉर्ट ट्रिक है ये आप बहुत सारे तरीक़ों से कर सकते हैं। आप पहले दो दो फ्रैक्शन लेके कंपैरिजन कर सकते हैं, जैसे आप ये दो फ्रैक्शन लेके इनका क्रॉस मल्टीप्लाई करके इनको कंपेयर कर सकते हैं, फिर इनमें से जो छोटा आता है आप उसको एलिमिनेट कर दीजिए, फिर बचे हुए से इन दो में से किसी एक को लेकर उन दोनों का कंपैरिजन कीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई वाले तरीके से, उसमें से जो छोटा आता है उसको एलिमिनेट कर दीजिए। आप ऐसे भी कर सकते हैं या तो फिर आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं। इसकी जो शॉर्ट ट्रिक है कि आप इन दोनों का पहले जो है डिफरेंस निकाल लीजिए कि इनका जो डिफरेंस है वो कितना आता है। ओके, इन दोनों को सबसे पहले आप क्या करिए, माइनस करिए। माइनस करके देखिए कि 98 और जब हम 55 का माइनस करेंगे तो क्या आएगा। ओके, हम्म, अब देखिए 98 और 55 का जब हम माइनस करते हैं तो यहाँ पर इनका जो डिफरेंस आता है ये आता है 43 का। आप इसको करके देख लेना, हमको एक वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर, कवर करने हैं। ओके, अब यहाँ पे इन दोनों का अगर माइनस करते हैं हम twenty, twelve upon twenty three का, ओके, तो यहाँ पर इनका जो है आ, ये कुछ इस तरह से आंसर आता है, इनका आता है eleven. Okay, twenty nine upon fifty seven का अगर आप देखते तो इनका जो माइनस है ये आता है ट्वेंटी एट। ओके, और इन दोनों का माइनस अगर आप देखते हैं तो इन दोनों का माइनस आता है थर्टी फाइव। ओके, यानी आपको बड़े में से छोटा माइनस करना है। ओके, जैसे नाइन्टी एट में से फिफ्टी फाइव माइनस करेंगे, ट्वेंटी थ्री में से ट्वेल्व माइनस करेंगे, फिफ्टी सेवन में से ट्वेंटी नाइन माइनस करेंगे और यहाँ पर सेवेंटी टू में से थर्टी सेवन माइनस करेंगे। ये हो गया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, देखिए इसके बाद आपको ये जो फोर्टी थ्री है इस नंबर से आपको ऊपर वाले जो न्यूमरेट जो डिनोमिनेटर होता है हमारा, सॉरी जो न्यूमरेटर होता है हमारा, उसको डिवाइड करना है, यानी हमारे शुमार कुनिंदा को हमको फोर्टी थ्री से डिवाइड करना है। तो देखिए फिफ्टी फाइव और फोर्टी थ्री बहुत ही नज़दीक के नंबर है, यानी फोर्टी थ्री के टेबल में फिफ्टी फाइव नहीं आ सकता तो फोर्टी थ्री ही हम लेंगे, यानी फोर्टी थ्री वन ज़ा हो जाएगा। ओके, यहाँ पर तो अब देखिए इसमें से हमने माइनस कर दिए, अब कितना बच गया देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं हमने फोर्टी थ्री निकाले, किसमें से फिफ्टी फाइव में से हमने फोर्टी थ्री लिए तो कितने बचते देखिए ये यहाँ पे ये दो, ओके, और यहाँ पर ये वन, यानी ट्वेल्व बच गए यहाँ पर। अब ये ट्वेल्व जब बच गए तो हम यहाँ पर पॉइंट लगा देंगे और ये ट्वेल्व को हम ज़ीरो लगा के वन ट्वेंटी कर देंगे। तो forty three one twenty, forty three से वन ट्वेंटी को कैसे कैंसिल करेंगे, तो देखिए फोर्टी थ्री को हम as a whole number consider कर सकते हैं फोर्टी, तो फोर्टी और वन ट्वेंटी का अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर फोर्टी थ्री ज़ा वन ट्वेंटी आ सकता है। ओके, तो यहाँ पर फोर्टी थ्री दिया गया है तो हम यहाँ पर टू ज़ा लेंगे। ओके, यानी फोर्टी थ्री के टेबल में दूसरे नंबर पर जो है वो वन ट्वेंटी से नज़दीक वाला कोई नंबर आ सकता है, यानी इसका आंसर जो है ये वन पॉइंट टू आ गया। ओके, अब इसके बाद हम देखिए इसको देखेंगे यहाँ पर इनका आंसर क्या आता है, तो देखिए इलेवन से जब हम ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे तो इलेवन वन ज़ा इलेवन आएगा, वापस एक बच गया वहाँ पर तो इसको पॉइंट लगाएंगे, उस एक को ज़ीरो लगाएंगे तो ये इलेवन से छोटा होता है, यानी यहाँ पर इसका आंसर सिर्फ हम वन ही कंसिडर करेंगे, आगे इसको हम ज़्यादा ज़ीरो वगैरह लगाकर सॉल्व नहीं करेंगे। अब देखिए यहाँ पर ट्वेंटी एट आया था इनका डिफरेंस, ट्वेंटी एट को इस ट्वेंटी नाइन को हमको ट्वेंटी एट से डिवाइड करना है, तो सेम कंडीशन यहाँ पर भी ट्वेंटी एट वन ज़ा ट्वेंटी एट, अगेन एक बच गया पॉइंट लगाकर उस एक को हम कुछ नहीं लगा सकते क्योंकि एक लगाने के बाद वो दस ही बनेगा जो कि ट्वेंटी एट से छोटा है, तो इसके लिए यहाँ पर हम जो है इसको भी वन ही कंसिडर करेंगे। सेम कंडीशन यहाँ पर देखिए थर्टी फाइव से हमको थर्टी सेवन को डिवाइड करना है, तो थर्टी सेवन वन ज़ा सॉरी थर्टी फाइव वन ज़ा थर्टी फाइव, कितने बच गए, दो बच गए, उस दो को अगर मैं ज़ीरो लगाती हूँ तो ट्वेंटी होता है जो कि थर्टी फाइव से छोटा है। ओके, तो और ज़ीरो हमको लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे, इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर सॉरी, इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो देखिए आंसर क्या आता है वन पॉइंट टू, इसी का सबसे बड़ा आंसर है fifty five upon ninety eight, यानी यहाँ पर fifty five upon ninety eight जो है इसका सही जवाब होगा। देखिए किस तरह से, एक बार मैं फिर से बता देती हूँ, fifty five upon ninety eight था, हमने इनका माइनस किए सबसे पहले, ओके। इनका माइनस करने के बाद, इनका डिफरेंस निकालने के बाद ये फोर्टी थ्री आया। अब हमने क्या किए, ये जो फिफ्टी फाइव ऊपर का जो ये नंबर है, जो शुमार कुनिंदा है, इसको हमने फोर्टी थ्री से डिवाइड किए, ओके। जो डिफरेंस आया उससे हमको ऊपर वाले नंबर को यानी शुमार कुनिंदा को डिवाइड करना है। तो यहाँ पर कुछ वन पॉइंट टू समथिंग ये कुछ नंबर आया था, ओके, हो गया। उसके बाद हमने क्या किए फिर twenty nine upon fifty seven की भी सेम कंडीशन हमने की, twenty nine upon fifty seven में हमने पहले इन दोनों का डिफरेंस निकाले, जो कि इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना आया था हमारा ट्वेंटी एट आया था। अब इस ट्वेंटी एट से हमने इस ट्वेंटी नाइन को डिवाइड किए तो ये वन आंसर आया इसका, ओके। सेम इसी तरह से हमने ऑप्शन नंबर डी और option number C sorry B और डी में भी किए। तो जब हमने सबके आंसर निकाले तो इन तीनों के आंसर बी, सी और डी के आंसर वन आया था, लेकिन ए का जो आंसर आया था वो वन पॉइंट टू समथिंग कुछ आया था। इसका मतलब जो है सबसे बड़ा फ्रैक्शन ये है, ओके। तो इस तरह के तरीके से भी आप ये जो फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन है इसको सॉल्व कर सकते हैं। दोनों का शुमार कुनिंदा नसब नुमा का डिफरेंस निकालना है, उस डिफरेंस से आपको जो न्यूमरेटर है, जो शुमार कुनिंदा है, उसको डिवाइड करना है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से है। अगला सवाल देखिए, ये देखने में आपको काफ़ी मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये बहुत ही आसान सा सवाल है। ऐसे सवाल को कैसे सॉल्व करना है, देखिए यहाँ पर आप गौर करेंगे, अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेती हूँ, देखिए आप अगर इसको गौर करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको ब्रैकेट काफ़ी सारे नज़र आ रहे होंगे अलग अलग किस्म के। देखिए सबसे पहले जो है यहाँ पे बॉक्स वाला ब्रैकेट है, देखिए इस तरह से एक बॉक्स वाला ब्रैकेट है, उसके अंदर आपको ऐसे करली ब्रैकेट नज़र आ रहा होगा, करली ब्रैकेट है, और उसके अंदर आपको यहाँ पर जो है ये हमारा जो सिंपल वाला हम सर्क्यूलर जो ब्रैकेट लेते हैं वो है, ओके। तो देखिए ये तीनों जो ब्रैकेट हैं अगर एक साथ आते हैं तो इसका मतलब ये है कि जो सर्क्यूलर ब्रैकेट है सबसे पहले हमको इसको सॉल्व करना है, उसके बाद ये जो करली ब्रैकेट है हमको इसको सॉल्व करना है, और उसके बाद आखिरी में ये जो बॉक्स वाला ब्रैकेट है हमें इसको सॉल्व करना है। अब कैसे करेंगे ये, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमको अंदर वाला ब्रैकेट सॉल्व करना है। तो इसका जो आंसर है वो क्या आता है, देखिए यहाँ पर मैं बताती हूँ, minus five plus six minus two है। अब देखिए ये माइनस ये माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी ये फाइव प्लस टू हो जाएगा माइनस सेवन, दोनों को माइनस का साइन है। अगर दो नंबरों को माइनस का साइन रहता है, ओके, इस तरह से अगर आता है तो इन दो नंबरों के माइनस माइनस का प्लस होगा, यानी इनका होगा एडिशन, लेकिन जवाब को जो साइन लगेगा वो माइनस का लगेगा। क्यों? क्योंकि दोनों को माइनस का साइन यहाँ पर लगा हुआ है, ओके। तो इसका जो, जो सॉल्यूशन होगा वो कुछ इस तरह से होगा, ये माइनस फाइव और माइनस टू मिलाकर हो जाएगा माइनस सेवन और ये हो जाएगा प्लस सिक्स। अब माइनस सेवन में से प्लस सिक्स जाता है तो वन बचता है, लेकिन बड़े वाले नंबर को माइनस का साइन इसके लिए यहाँ पर माइनस वन बचेगा, यानी ये पूरे ब्रैकेट का जो सोल्यूशन है ये हमारा माइनस वन आए। यानी यहाँ पर अब कुछ इस तरह से होगा, हम करली ब्रैकेट वाला ले लेते, फिर कुछ इस तरह से होगा टू प्लस यहाँ पर हमारा आंसर आ गया इसका माइनस वन और ये टू, कुछ इस तरह से करली ब्रैकेट हो गया। ओके, अब यहाँ पर इसको अगर हम सॉल्व करते तो ये टू प्लस ये आ जाएगा टू वन ज़ा टू। देखिए यहाँ पर ये माइनस टू आ गया फिर, ओके, क्योंकि हम वन को माइनस की अलामत है, अगर एक पॉजिटिव और एक निगेटिव नंबर का मल्टीप्लाई होता है तो आंसर को निगेटिव का साइन आएगा, यानी माइनस का साइन आएगा। ओके, अब इसको अगर हम देखेंगे तो ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू। अब यहाँ पर अगर हम देखते हैं, ओके, तो इनका जो है माइनस टू प्लस टू यानी ये कैंसिल हो गया, एक प्लस टू एक माइनस टू। अगर यहाँ पे हम देखेंगे तो ये जो साइन पहले हम इसको मैच करेंगे, प्लस माइनस का साइन हो जाएगा माइनस, यानी हो जाएगा टू माइनस टू यानी ज़ीरो। तो इस करली ब्रैकेट का यानी ये करली ब्रैकेट यहाँ तक का जो हमारा आंसर है वो क्या आया, ज़ीरो आ गया। ओके, अब उसके बाद हमारे पास क्या बच गया, जब ये पूरा कैंसिल होकर ज़ीरो हो गया, हमने पूरा सॉल्व किया स्टेप वाइज, अब हमारे पास क्या बच गया, ओनली वन माइनस फाइव, सिर्फ इतना बच गया वन माइनस फाइव। तो ये वन माइनस फाइव का क्या हो जाएगा फिर माइनस फोर हो जाएगा। क्यों माइनस फोर, क्योंकि वन में से हम फाइव को माइनस कर रहे हैं, लेकिन वन में से माइनस जा सकता है कि नहीं, तो हम रिवर्स करेंगे, यहाँ पर फाइव में से वन को निकालेंगे, आंसर फोर आएगा, और हमने रिवर्स जो है यहाँ पर अमल किए तो इसलिए जो जवाब है उसको माइनस का साइन लगेगा। तो माइनस फोर यानी ऑप्शन नंबर ए ही यहाँ पर इसका सही जवाब एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग। ओके, देखिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इसका सही जवाब है। तो ऐसे सवाल को आपको इस तरह से सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत ही सिंपल सा और बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपको यहाँ पर इसको सॉल्व करना है। तो देखिए बारह चौक होता है अड़तालीस, ओके, और सिक्स नाइन्टी नाइन में हमको क्या करना है, अड़तालीस को मिलाना है, यानी फोर्टी एट को मिलाना है। तो आठ और आठ सोलह और ये एक सत्रह के साथ हासिल का एक, नौ और एक दस, दस और चार चौदह के चार हासिल का आया एक, छः और एक होता है सात, यानी सेवन फोर्टी सेवन इसका आंसर आना चाहिए। तो देखिए सेवन फोर्टी सेवन यहाँ पे हमको क्या बोला गया, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू बोली गई है। देखिए you are not expected to calculate the exact value, हमको कहा गया है अप्रॉक्सीमेट निकालना है, यानी उसके नियर बाय का। तो यहाँ पर अगर उसके नियर बाय का आंसर हम देखते हैं तो सेवन फिफ्टी जो है हमारे आंसर के नज़दीक वाला आंसर है, इसके लिए सेवन फिफ्टी यहाँ पर हम इसको सही कंसिडर करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टी थ्री क्वेश्चन है, इसे हम रीजनिंग में भी कंसिडर कर सकते हैं, इसको मैथमेटिकल रीजनिंग में भी हम ले सकते हैं। सवाल कुछ इस तरह से है कि जो ठोस चीज़ शक्ल में दिखाई गई है वो क्यूबिकल ब्लॉक से बनी है, हर जानिब एक सेंटीमीटर है, इसमें कितने ब्लॉक्स हैं। तो देखिए ऐसे सवाल को यानी यहाँ पर हमको ये बताया गया है कि यहाँ पर ये जो ब्लॉक के जो साइड ये वन वन सेंटीमीटर के हैं, हर तरह से ये वन वन सेंटीमीटर के जो बॉक्स बनाए गए है इसके अंदर, इस क्यूब के अंदर, तो टोटल कितने बॉक्सेस बने हमको ये देखना है। तो देखिए इसको सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका ये है कि सबसे पहले आप वर्टिकली गिन लीजिए कितने रो बन रहे हैं, वन टू थ्री, तो थ्री रो बन रहे हैं। फिर आप इस तरह से हॉरिजॉन्टली काउंट कीजिए, वन टू थ्री फोर फाइव, तो मल्टीप्लाई फाइव कीजिए। उसके बाद आप इस तरह से जाइए one two three and four, यहाँ पर कितने बन रहे हैं बॉक्स फोर, इन सब का मल्टीप्लाई कीजिए, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, यानी टोटल यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर बी सिक्सटी जो है ब्लॉक्स यहाँ पर तैयार हो रहे हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से है। If five girls can embroider a dress in nine days then the number of days taken by three girls for the same work will be. यानी अगर पांच लड़कियां एक लिबास को नौ दिनों में कढ़ाई करती हैं तो तीन लड़कियों को तीन तो कितने दिन दरकार होंगे इसी काम को मुकम्मल करने के लिए। तो देखिए यहाँ पर क्या है, फाइव लड़कियाँ कितने दिन में कर रही हैं, नाइन में। तो हमको मालूम करना है कि तीन लड़कियाँ कितने दिन में यहाँ पर करेंगी। तो इसका सिंपल सा मेथड है, इन दोनों का आपको मल्टीप्लाई करना है, यानी फाइव इंटू नाइन और जो पूछा गया है उससे डिवाइड करना है। तो ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन और ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यानी फिफ्टीन डेज़ लगेंगे उसको। तो देखिए ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है। तो जो दो दिए गए हैं हमारे पास जिनका काम और दिन दिए गया है, कितनी तादाद थी, पाँच तादाद थी, कितने दिन लग रहे थे, नौ, इनका मल्टीप्लाई करेंगे हम। ओके, उसके बाद हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई यानी हम उसका एलसीएम निकाल रहे हैं यहाँ पर, और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको तीन से डिवाइड कर देंगे। तो ये आ जाएगा तीन तिया नौ, तीन पाँच छः, पंद्रह दिन यहाँ पर इनको लगेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से, what is the square root of zero point zero nine. तो देखिए जीरो पॉइंट जीरो नाइन का स्क्वायर रूट पूछा है हमसे। ओके, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि नाइन का स्क्वायर रूट कितना है, थ्री है। ओके, यानी इसका हाफ, मतलब इसका हमने नाइन का जो है स्क्वायर रूट निकाले कि नाइन का स्क्वायर रूट जो है ये तीन आता है। तो वैसे ही डबल ज़ीरो का स्क्वायर रूट अगर हम लेंगे तो सिंगल ज़ीरो आ जाता है और एक ज़ीरो के बाद यहाँ पर हम पॉइंट लगाएंगे तो ज़ीरो पॉइंट थ्री जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा, option number A. Okay, next question देखिए कुछ इस तरह से है यहाँ पर कि एक in electric shop there are two twenty yellow bulbs, यानी एक इलेक्ट्रिक शॉप है जहाँ पर कितने बल्ब्स है, दो सौ बीस हैं येलो। ओके, और रेड वाले कितने हैं वहाँ पर, थ्री ट्वेंटी रेड वाले हैं। What the ratio of red and yellow, यानी रेड से येलो का रेशो पूछा गया, तो रेड हम पहले लिखेंगे थ्री ट्वेंटी अपॉन टू ट्वेंटी हम नीचे लिखेंगे ज़ीरो ज़ीरो टू वन ज़ा टू वन ज़ा, फिर से कर लेती हूँ मैं एक मिनट, कितना है देखिए हमको रेड से येलो का लेना है तो थ्री ट्वेंटी पहले आएगा, टू ट्वेंटी नीचे आएगा, ये ज़ीरो ये ज़ीरो कैंसिल, थ्री वन ज़ा थ्री सिक्स ज़ा, सॉरी टू वन ज़ा टू सिक्स ज़ा टू वन ज़ा टू वन ज़ा, यानी यहाँ पर इनका जो आ रहा है सिक्सटीन इज़ टू इलेवन, यानी सोलह निस्बत ग्यारह इसका सही जवाब होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से है, चार ज़रब बारह जमा तीन तफरीक छः तकसीम छः, यानी four into twelve plus three minus six divided by six. अब यहाँ पर हमको बोल रहा है कि हमको साइन इंटरचेंज करना है, कुछ इस तरह से साइन हमको इंटरचेंज करनी है। ओके, तो पहले हम लिख लेंगे नंबर को फोर ट्वेल्व Three six and six. Okay, इस तरह से हमने ये लिख लिया। अब हम साइन का इंटरचेंज करेंगे। देखिए यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन है तो मल्टीप्लाई की जगह क्या कह रहा है, देखिए मल्टीप्लाई यानी प्लस कह रहा है, तो यहाँ पर प्लस आएगा। उसके बाद प्लस को क्या कह रहा है, देखिए plus is equal to divided by, तो यहाँ पर ये डिवाइडेड बाय आ जाएगा। अब उसके बाद देखिए माइनस, माइनस मीन्स देखिए यहाँ पर दिया गया है ज़र्ब, तो यहाँ पर ज़र्ब आ जाएगा। और तकसीम मीन्स क्या है, देखिए तकसीम मीन्स यहाँ पर दिया गया है माइनस, तो तकसीम मीन्स यहाँ पर माइनस आ जाएगा। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो देखिए सबसे पहले हम डिवीज़न करेंगे तो ये आ जाएगा four plus four into six minus six. Okay, यानी फिर इसके बाद हम इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा फोर प्लस छः चौक चौबीस माइनस सिक्स, कुछ इस तरह से। अब देखिए चौबीस में से छः गए तो कितने बचते हैं, अठारह बचते हैं। ओके, तो यहाँ पर आ जाएगा ये four plus eighteen. Okay, four और एटीन अगर हम प्लस करते हैं तो कितना आता है, एटीन के बाद nineteen, twenty, twenty one and twenty two. तो देखिए ट्वेंटी टू जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा, देख सकते हैं आप ट्वेंटी टू यहाँ पर इसका सही जवाब है। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है। ऐसे सवालात में आपको बॉडमास लगाना है। बॉडमास यानी क्या, देखिए बॉडमास यानी क्या होता है कि ऐसे सवालात जहाँ पर मल्टीपल साइन हो, सारे साइन एक साथ हो, तो सबसे पहले आपको ब्रैकेट अगर है तो ब्रैकेट ओपन करना है, फिर आपको यहाँ पर डिवीज़न करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है, एडिशन एंड फिर आपको सब्सट्रैक्शन करना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, सेवन एटी फोर का आपको यहाँ पर स्क्वायर रूट निकालना है। तो देखिए इसका स्क्वायर रूट निकालने का एक तरीका मैं आपको बताती हूँ। अगर आपको फैक्टर निकालते आते हैं तो आप इसके फैक्टर निकाल लीजिए कुछ इस तरह से, जैसे दो से निकाल सकते हैं, टू वन ज़ा टू, ओके ये हो गया टू नाइन ज़ा टू टू ज़ा, ओके टू वन ज़ा नहीं आएगा, सॉरी टू थ्री ज़ा सिक्स आएगा यहाँ पर। फिर अगर टू से लेते तो टू वन ज़ा, यहाँ पे कैरी वन करेंगे तो टू नाइन ज़ा एटीन, फिर टू सिक्स ज़ा, फिर टू लेंगे तो टू सिक्स ज़ा एटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू से लेंगे तो टू थ्री ज़ा टू फोर ज़ा, फिर टू से लेंगे तो टू वन ज़ा टू सेवन ज़ा। एक मिनट, कुछ तो मिस्टेक हुई यहाँ पर, एक बार फिर से कर लेते हैं। देखिए सेवन एट फोर है यहाँ पर, तो टू से लेंगे टू थ्री ज़ा, ओके वन बच गया, टू नाइन ज़ा, ओके फिर टू टू ज़ा, फिर वापस टू से लेते हैं टू वन ज़ा, एक बच गया, टू नाइन ज़ा एटीन, फिर एक बच गया टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर टू से लेते हैं टू नाइन ज़ा एटीन, फिर एक बच गया टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू से लेते हैं यहाँ पर अगर हम तो ये आ जाता है टू फोर ज़ा एट, फिर ये आ जाएगा टू सिक्स ज़ा सॉरी टू नाइन ज़ा एटीन, फिर फोर्टी नाइन सेवन से डिवाइड होता है तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, फिर सेवन वन ज़ा सेवन। अब यहाँ पे स्क्वायर रूट निकालने के लिए हम दो दो की जोड़ी बना लेंगे इस तरह से। ओके, तो ये आ जाएगा two into two into seven, दो दूनी चार, चार सते अट्ठाईस, यानी अट्ठाईस जो है यहाँ पर सात सौ चौरासी का स्क्वायर रूट होगा। इसका मतलब ये है कि जो सात सौ चौरासी है वो अट्ठाईस का स्क्वायर है। ओके, आज की वीडियो में इतना ही करते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी के पूरे क्वेश्चंस को कवर कर लेंगे और कोशिश करेंगे कि एग्ज़ाम से पहले जितने भी सेट हमारे बचे हैं अभी दस बारह सेट उनके पूरे मैथ्स के और बाकी सब्जेक्ट के भी जो क्वेश्चन है मैं उसको कवर करवाने की कोशिश करूँगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और जो भी लोग टेट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइए। इंशाल्लाह सभी को इसका फ़ायदा होगा। नेक्स्ट वीडियो आने तक मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।